हेलो डियर फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel RR Techmath में। तो कल हमने जो Exercise 1.2 है Composite Functions की, इसकी जो थ्योरी थी उसके बारे में पढ़ा था हमने, जिसके अंदर हमने अवयव का प्रतिलोम और फलन का प्रतिलोम, ये दो टॉपिक हमने पढ़े थे। तो आज उसी पर आधारित ये एक्सरसाइज है 1.2। तो आज हम इसके जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सभी को नंबर बाय नंबर अच्छे तरीके से समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो विद्यार्थी नए जुड़े हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को Like Kare तथा Comment Jarur kare और अपने सभी मित्रों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आप पहला क्वेश्चन है, यदि ए बराबर एक समुच्चय दिया है जिसके अंदर जो अवयव है वो है 1 2 3 4 तथा बी बराबर दिया है समुच्चय ए बी सी डी हो, तो ए और बी में चार एक एक ही आच्छादक फलन परिभाषित किए गए हैं, परिभाषित कीजिए तथा उनके प्रतिलोम फलन भी ज्ञात कीजिए। यानी हमें एक एक ही और आच्छादक फलन पहले परिभाषित करना है और उसके बाद उनके प्रतिलोम फलन भी हमें बताने हैं। तो ए से बी में चार हमें एक एक ही आच्छादक फलन बताने हैं, तो उनका रिलेशन हमें बताना है। तो जब एक एक ही और आच्छादक इनकी बात हुई है तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि एक एक ही और आच्छादक होता क्या है। तो सबसे पहले हम एक एक ही बात करें, यानी कि वन वन फंक्शन। तो वन वन फंक्शन क्या होता है, अगर कोई समुच्चय हमारे पास ए है और एक समुच्चय बी है, तो समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक यूनिक प्रतिबिंब होना चाहिए, अद्वितीय प्रतिबिंब होना चाहिए। ठीक है, अगर ये चीज़ें पॉसिबल है तो हम उस फलन को एक एक ही फलन कहेंगे।
अब आच्छादक की क्या कंडीशन है? आच्छादक की जो कंडीशन है वो ये है कि ए और बी इसी तरीके से अगर हमारे पास दो फलन है तो जो समुच्चय बी है इसके प्रत्येक अवयव का समुच्चय ए में एक अद्वितीय प्रतिबिंब होना जरूरी है। यानी कि समुच्चय बी के प्रत्येक अवयव का समुच्चय ए में एक अद्वितीय प्रतिबिंब हो तो हम उसको आच्छादक कहेंगे। और अगर ये दोनों कंडीशन एक साथ हो, यानी एक एक ही भी हो और आच्छादक भी हो, तो हम उसको एक एक ही आच्छादक फलन कहते हैं। समझ में आ गया? अब चलिए क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। तो इस तरीके के हमें चार एक एक ही आच्छादक फलन बनाने हैं और उनके प्रतिलोम भी लिखने हैं। तो सबसे पहले जो हमें दिया गया था ए बराबर वन टू थ्री फोर, एक समुच्चय है, सेट है, और बी बराबर ए बी सी डी, ठीक है। तो हमने एक फलन बना लिया एफ वन, एक एक ही आच्छादक फलन। तो एक एक ही आच्छादक फलन हमने बना लिया। तो ए समुच्चय में तो दिए हैं हमें वन टू थ्री और फोर, तथा जो बी समुच्चय है इसके अंदर हमें अवयव दिए हैं ए बी सी और डी, और इनके बीच में हमने एक फंक्शन एफ वन डिफाइन कर दिया। अब इनसे हमें एक एक ही आच्छादक फलन बनाना है, तो हमने वन का रिलेशन ए से कर दिया, टू का रिलेशन बी से, थ्री का रिलेशन सी से और फोर का रिलेशन डी से। यानी ए का प्रतिबिंब, वन का प्रतिबिंब कितना है, ए है, टू का प्रतिबिंब बी है और थ्री का सी और फोर का डी। इस तरीके से हमने ये फलन बना लिया एफ वन। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक अद्वितीय प्रतिबिंब है, तो ये एक एक ही फलन है। तथा समुच्चय बी के प्रत्येक अवयव का समुच्चय ए में भी एक यूनिक प्रतिबिंब है, तो ये क्या हो जाएगा, आच्छादक हो जाएगा। और जब दोनों कंडीशन एक साथ चलती हैं तो एक एक ही आच्छादक फलन हो जाएगा। तो इस तरीके से जो हमने फंक्शन एफ वन बनाया है फलन वन, वो एक एक ही आच्छादक फलन होगा। यानी वन का रिलेशन ए से, कॉमा टू का रिलेशन बी से, थ्री का रिलेशन सी से और फोर का रिलेशन डी से।
तो ये तो हमारा हो गया एक एक ही आच्छादक फलन। अब उसमें पूछा है कि उनके प्रतिलोम फलन भी ज्ञात कीजिए। तो हमें फलन का प्रतिलोम ज्ञात करना है। तो एफ वन का प्रतिलोम फलन क्या हो जाएगा, एफ वन इनवर्स, और जो अवयव की पोजीशन है वो चेंज हो जाएगी, यानी कि वन ए था तो वो ए वन हो जाएगा, टू बी था तो बी टू हो जाएगा, थ्री सी था तो सी थ्री हो जाएगा, और फोर डी था तो क्या हो जाएगा, डी फोर हो जाएगा। तो ये हो गया इसका प्रतिलोम फलन। अब दूसरा फलन हमने किस तरीके से डिफाइन किया है कि वन का रिलेशन हमने ए से बता दिया, टू का रिलेशन दूसरे वाले में हमने क्या किया है, वन टू थ्री फोर ये तो ए के अवयव है, और ए बी सी डी ये बी के अवयव है, बी समुच्चय के, ठीक है। तो इसमें हमने क्या किया, वन का रिलेशन तो ए से बता दिया, टू का रिलेशन सी से, थ्री का रिलेशन बी से और फोर का डी से। तो ये भी हमारा कैसा हो गया, एक एक ही फलन हो गया और आच्छादक फलन हो गया। तो ये एक एक ही आच्छादक हो जाएगा। अब इसका इनवर्स की बात करें तो इनके अवयवों की पोजीशन चेंज हो जाएगी, यानी कि इनवर्स क्या आएगा, A one comma C two comma B three comma D four. तो इस तरीके से हम दूसरा फलन भी डिफाइन कर देंगे। अब तीसरे फलन की बात करें तो तीसरे फलन में हम क्या करें, तीसरा जो फलन है उसके लिए हम वन का रिलेशन बी से कर दें, टू का रिलेशन ए से कर दें, थ्री का रिलेशन थ्री का रिलेशन कर दो आप डी से, ठीक है, और फोर का रिलेशन सी से कर देंगे। तो इस तरीके से भी आप बना सकते हैं और फिर उसका इनवर्स भी ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमें टोटल चार बनाने हैं, तो चारों में किसी तरीके से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने चारों की चारों दिए हैं, यहाँ पर ये डी है यहाँ पर, ठीक है, और ये सी है लास्ट में। तो इस तरीके से हम इनके रिलेशन को फाइंड कर सकते हैं। और इसका चौथा जो है वो भी इसी तरीके से हम बना लेंगे, ठीक है। तो कोई दिक्कत है इसमें? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि f such that R tends to R, यानी एक फलन है जो वास्तविक संख्या से वास्तविक संख्या पर डिफाइन है तथा एफ एक्स बराबर दिया है एक्स की घात तीन माइनस थ्री हो, तो सिद्ध कीजिए कि एफ वन इनवर्स विद्यमान होगा, यानी कि इसका एफ वन इनवर्स भी होगा, तथा एफ वन इनवर्स का सूत्र भी ज्ञात कीजिए।
और एफ इनवर्स 24 तथा एफ इनवर्स 5 इनके मान भी ज्ञात कीजिए। यानी कि पहले तो हमें सिद्ध करना है कि इसका इनवर्स फलन इसमें विद्यमान है और उसका फॉर्मूला निकालना है, ठीक है। फिर उससे हमें इन दो मानों पर उसका मान ज्ञात करना है, 24 पर और 5 पर। तो सबसे पहले इनवर्स ज्ञात करने के लिए जो हमारी कंडीशन है कि हम फलन का इनवर्स तभी ज्ञात कर सकती हैं जब हमारा फलन एक एक ही और आच्छादक हो, ठीक है। तो हम पहले उसको हम डिफाइन करेंगे, उसके बाद हम आगे की प्रोसेस को बढ़ाएंगे। तो पहले हम एक एक ही आच्छादक प्रूव करेंगे इसको, फिर वहाँ से हम इनवर्स निकालेंगे इसका। तो चूंकि हमें दिया है f such that R tends to R और एफ एक्स बराबर एक्स की घात तीन माइनस तीन, तो ये फलन एक एक ही या बहु एक एक ही कहलाएगा कब? माना कि ए और बी बिलोंग्स टू आर, तब हम एक एक ही कंडीशन है वो प्रूव कर रहे हैं। तो एक एक ही की जो कंडीशन है कि एक एक ही फलन कब होता है, कोई फलन एक एक ही फलन कहलाता है यदि उस फलन की अगर इमेज बराबर है तो उनकी जो अवयव है वो भी बराबर हो, तो हम उसको एक एक ही फलन कहेंगे। इसीलिए फंक्शन ऑफ ए बराबर फंक्शन ऑफ बी, यानी कि जो ए अवयव है उसकी इमेज बराबर है बी अवयव के, ठीक है। तो हम जो फलन हमें दिया था एफ एक्स, एक्स की घात तीन माइनस थ्री, तो यहाँ पर एक्स की हम ए रख देंगे तो ये प्राप्त होगा हमें ए की घात तीन माइनस के तीन, और अगर बी रखेंगे तो बी की घात तीन माइनस तीन, दोनों तरफ से माइनस के तीन कट जाएंगे तो क्या प्राप्त होगा, ए की घात तीन बराबर बी की घात तीन, यानी कि ए बराबर बी। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा फलन एफ है वो एक एक ही फलन है। अब हम आच्छादक की बात करें तो आच्छादक फलन होने के लिए माना कि y है अवयव, वो हमारे रियल नंबर में बिलोंग करता है, तब हमने एफ एक्स बराबर y लिख लिया और जो एफ एक्स का मान है वो हमने रख दिया, तो एक्स की घात तीन माइनस के तीन बराबर y, और यहाँ से हम x की वैल्यू निकालेंगे। तो x की वैल्यू जब हम यहाँ से निकालेंगे तो यहाँ से हमें x की घात तीन दिया है और माइनस के तीन है वो बाई की तरफ चले जाएंगे तो प्लस के तीन हो जाएंगे। अब जो घात है उसको हम इधर पहुंचाएंगे तो इधर जो घात है वो एक बटे तीन हो जाएगी, क्योंकि इधर तीन है तो इधर कितनी हो जाएगी, एक बटे तीन। तो ये भी किस में बिलोंग करेगा, रियल नंबर्स में, for all y belongs to R के लिए।
अतः y के प्रत्येक मान के लिए x प्रांत आर में क्या होगा, विद्यमान होगा। इस प्रकार से जो f का परिसर है वो f का क्या होगा, सह प्रांत यानी को डोमेन होगा। तो हम कह सकते हैं कि f हमारा फलन कैसा होगा, आच्छादक फलन होगा। तो अगर हमारा फलन एक एक ही है और आच्छादक है तो उस फलन को हम एक एक ही आच्छादक फलन कहेंगे। तो इसलिए हमारा ये फलन कैसा हो जाएगा, एक एक ही आच्छादक फलन। अब हम इसके इनवर्स की बात करें तो एफ इनवर्स जो डिफाइन होगा, चूँकि एफ हमारा कहाँ से कहाँ पर है, आर से आर में है, तो एफ इनवर्स की बात करें जो दूसरा अवयव है वो पहले आ जाएगा और पहला अवयव है वो लास्ट में चला जाएगा फलन, तो ये हमारा इनवर्स होगा। तो इसी तरीके से हम इसका इनवर्स निकालेंगे तो वो भी कहाँ से कहाँ विद्यमान होगा, आर से आर में। अब एफ इनवर्स वाई बराबर एक्स, तो यहाँ से एफ एक्स बराबर क्या हो जाएगा, वाई, यानी एफ एक्स की जो वैल्यू है वो वाई के बराबर हो जाएगी। तो यहाँ से हमें एक्स का मान मिल जाएगा वाई प्लस तीन और उसकी होल घात एक बटे तीन, यानी कि हमें एफ इनवर्स वाई कितना मिल जाएगा, वाई प्लस तीन इसकी होल घात एक बटे तीन। इसी तरीके से अगर हम एफ इनवर्स एक्स निकालें तो वो हमें कितना मिलेगा, एक्स प्लस तीन और उसकी होल घात एक बटे तीन, for all x belongs to R के लिए। अब उसने एफ इनवर्स पूछा था, एफ इनवर्स चौबीस का मान कितना होगा, तो एक्स बराबर हम चौबीस रख देंगे तो चौबीस प्लस तीन सत्ताईस हो गए और उसकी होल घात एक बटे तीन, तो सत्ताईस का हमें क्यूब रूट निकालना है यानी घनमूल, तो सत्ताईस का क्यूब रूट क्या होता है, तीन। इसी तरीके से हम पाँच के लिए निकालेंगे एफ इनवर्स फाइव के लिए, तो एक्स की जगह हम फाइव रख देंगे तो फाइव प्लस थ्री एट हो जाएंगे और आठ की घात एक बटे तीन, यानी हमें आठ का क्यूब रूट निकालना है तो वो हमें प्राप्त होगा दो। तो इस तरीके से हमें इसमें पहले सिद्ध करना था कि इसका इनवर्स विद्यमान है, फिर उसके बाद हमें x बराबर चौबीस और x बराबर पाँच पर इनवर्स फलन की वैल्यू ज्ञात करनी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, यदि f such that R tends to R निम्न प्रकार परिभाषित है, कैसे, एफ एक्स बराबर दो एक्स माइनस तीन, यहाँ पर गलती है दो एक्स माइनस के तीन, और दूसरा फलन है एफ एक्स बराबर एक्स की घात तीन प्लस पाँच। तो सिद्ध कीजिए कि दोनों स्थितियों में एफ एक एक ही आच्छादक फलन है और उसका इनवर्स भी ज्ञात कीजिए, यानी फलन का इनवर्स भी हमें बताना है। तो सबसे पहले हमें एक एक ही आच्छादक ज्ञात करना है, सिद्ध करना है, उसके बाद हमें इनवर्स ज्ञात करना है। तो जैसे अभी हमने किया था सेम टू सेम उसी तरीके से करना है। पहले हमें एक एक ही फलन सिद्ध करना है, जिसकी कंडीशन है कि अगर अवयवों की जो इमेज है वो बराबर हो तो अवयव भी बराबर होते हैं। तो उसी तरीके से हम सिद्ध करते जाएंगे। चूँकि हमें फलन दिया है f such that R tends to R और एफ एक्स बराबर दो एक्स माइनस तीन। अब हम एक एक ही सिद्ध कर रहे हैं, तो माना कि for all a comma b belongs to R के लिए अगर फंक्शन ऑफ ए बराबर फंक्शन ऑफ बी है तो उनके मान रख देंगे टू ए माइनस तीन बराबर टू बी माइनस तीन। तो यहाँ से माइनस तीन से माइनस तीन कट जाएगा तो टू ए बराबर टू बी, अब टू से टू कटने के बाद ए बराबर बी, यानी कि हमारा जो फलन है वो एक एक ही फलन हो जाएगा। अब हम आच्छादक की बात करें तो माना कि y belongs to R के लिए एफ एक्स बराबर y और जो एफ एक्स का मान है वो हम y के बराबर रख देंगे, तो वहाँ से x की वैल्यू निकालेंगे। तो हमें दिया है दो एक्स माइनस तीन बराबर y, माइनस तीन को y की तरफ पहुँचाएंगे तो दो एक्स बराबर y प्लस थ्री, और यहाँ से x की वैल्यू आएगी y plus three divide by two. For all y belongs to R के लिए y के प्रत्येक मान के लिए इसका पूर्व प्रतिबिंब प्रांत आर में विद्यमान है, इसीलिए जो हमारा फलन f है वो आच्छादक फलन होगा। तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो फलन है वो एक एक ही आच्छादक फलन है। और अब हम इसका इनवर्स ज्ञात करेंगे तो इसका इनवर्स भी क्या होगा, विद्यमान होगा, क्योंकि एक एक ही आच्छादक फलन हो गया। अब माना कि x belongs to R F के प्रांत के लिए तथा y belongs to R F के सह प्रांत के लिए एफ एक्स बराबर y और एफ इनवर्स y बराबर x, तो एफ एक्स बराबर y रख देंगे तो यहाँ से x की जो वैल्यू मिलेगी जो अभी हमें मिली थी y बट्टे तीन बट्टे दो। इसी तरीके से अगर हम एफ इनवर्स एक्स की बात करें तो वो हमें प्राप्त होगा x plus three upon two for all x belongs to R के लिए। तो इस तरीके से हम इन क्वेश्चंस को हल कर सकते हैं।
तो इसी तरीके से इसका जो सेकंड क्वेश्चन है वो आपको खुद से सॉल्व करना है। पूरी प्रोसेस इसी तरीके से है, सेम टू सेम। पहले हमें एक एक ही सिद्ध करना है, फिर उसके बाद हमें आच्छादक सिद्ध करना है, और वहाँ से हम जो वैल्यू निकालेंगे उसके लिए हम उसमें इन्वर्स फलन बताएंगे, उसका इन्वर्स फलन ज्ञात है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार कि यदि ए बराबर एक समुच्चय है वन टू थ्री फोर और बी बराबर है थ्री फाइव सेवन नाइन तथा सी समुच्चय है सात कॉमा तेईस कॉमा सैंतालीस कॉमा उनचास और F such that A tends to B किस तरीके से डिफाइन है, एफ एक्स बराबर दो एक्स प्लस वन तथा G such that B tends to C ये डिफाइन है जी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस के दो हो तो जी ओ एफ इनवर्स और F inverse O G inverse को क्रमित युग्मों के रूप में लिखिए। यानी कि हमें ऑर्डर्ड पेयर में इनको लिखना है। तो हमें जी ओ एफ का होल इनवर्स निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम जी ओ एफ निकाल लें, उसके बाद उसका इनवर्स निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हमने इनको लिख लिया है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये सेवेंटी नाइन है, ये फोर्टी नाइन नहीं है, सेवेंटी नाइन है ये। देखिए, तो सबसे पहले हम जो चीज़ हमें दी है वो लिख लेंगे। तो हमें पहला फंक्शन दिया है F such that A tends to B और एफ एक्स बराबर दो एक्स प्लस वन। इसी तरीके से G such that B tends to C और जी एक्स बराबर क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस के दो। अब हमसे क्या पूछा गया है, जी ओ एफ का होल इनवर्स, यानी कि हमें जी ओ एफ पहले निकालना है। तो मैंने बताया था कि जब हम जी ओ एफ लिखते हैं तो जो हमारे समुच्चय का जो फंक्शन बनेगा, यानी कि वो कहाँ से कहाँ पर डिफाइन होगा, उसके लिए हम क्या करते हैं, पहले एफ वाले फंक्शन को लिखते हैं। तो एफ कहाँ से कहाँ पर है, ए से बी पर है। फिर उसके बाद जी वाले फंक्शन को, यानी जी समुच्चय कहाँ से कहाँ पर डिफाइन है फंक्शन, ये है हमारा बी से सी की तरफ। तो जो जी ओ एफ बनेगा वो ए से सी की तरफ बनेगा, ठीक है। इसलिए जी ओ एफ क्या हो जाएगा, ए से सी, यानी ए टेंड्स टू सी। जो जी ओ एफ है वो इस तरीके से डिफाइन है कि उसके जो अवयव है वो ए से सी की तरफ डिफाइन है।
अब इसका इनवर्स क्या हो जाएगा, सी से ए की तरफ, ठीक है, सी टेंड्स टू ए। अब इनके अवयव निकाल लें क्रमित युग्म के रूप में, तो जी ओ एफ एक्स बराबर जो हमारा फॉर्मूला है क्रमित युग्म उसके लिए संयुक्त फलन के लिए जी फंक्शन ऑफ एक्स। अब इसमें हम पहले ए समुच्चय के अवयवों को रखेंगे और हमें सी समुच्चय के अवयव प्राप्त करने हैं, ठीक है। तो हमने रख दिया पहले जो समुच्चय ए है उसके अवयव जी ओ एफ वन, तो जी क्या हो जाएगा जी फंक्शन ऑफ वन, और फंक्शन ऑफ वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, जो हमें एफ एक्स दिया है इसमें हम एक्स बराबर वन रखेंगे, तो यहाँ पर हम एक्स बराबर वन रखें तो कितना हो जाएगा, दो इंटू एक प्लस एक यानी तीन, तो ये कितना हो जाएगा जी थ्री, और जी थ्री की वैल्यू कितनी है सेवन, ठीक है, क्योंकि हम इसमें वैल्यू रखें जी यानी एक्स बराबर थ्री रखेंगे इसमें, तो ये कितना हो जाएगा तीन का स्क्वायर माइनस के दो, तो तीन का स्क्वायर नौ, नौ में से दो गए तो सात, इसलिए कितनी आ जाएगी वैल्यू सेवन वैल्यू आ जाएगी। समझ में आ रहा है। इसी तरीके से जी ओ एफ टू यानी जी फंक्शन ऑफ टू, तो फंक्शन ऑफ टू यानी एफ बराबर फंक्शन ऑफ जो एक्स है उसमें हम एक्स बराबर दो रखेंगे, तो ये हो जाएगा आपका दो इंटू दो प्लस एक यानी पाँच, तो जी फाइव हो जाएगा। अब जो फाइव है वो हम जी एक्स में रखेंगे, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा पाँच का स्क्वायर माइनस दो यानी पच्चीस माइनस दो बराबर कितने हो जाएंगे तेईस। इसी तरीके से हमें क्या निकालना है, जी ओ एफ थ्री निकालना है, तो ये हो जाएगा जी फंक्शन ऑफ थ्री, और इसमें हम एक्स बराबर थ्री रखेंगे तो तीन दूनी छः और एक सात, तो जी हो जाएगा आपका जी सेवन। और जब सेवन हम रखेंगे जी एक्स में एक्स की जगह पे, तो ये हो जाएगा उनचास माइनस दो बराबर सैंतालीस, ठीक है। Last value G O F four, तो जी फंक्शन ऑफ फोर यानी अब इसमें हम एक्स बराबर फोर रखेंगे तो चार दूनी आठ और एक नौ हो जाएंगे, तो जी नाइन, और जो नाइन है वो हम जी एक्स में रखेंगे तो नौ का स्क्वायर माइनस दो यानी इक्यासी में से दो गए तो उन्यासी। तो इस तरीके से हमारे जी ओ एफ की वैल्यू आ जाएंगी क्रमित युग्म के रूप में। तो ये हमें क्या प्राप्त होंगी, जी ओ एफ बराबर वन का रिलेशन किससे था, सेवन से, यहाँ पर देखिए। इसी तरीके से टू का तेईस से, तीन का सैंतालीस से और चार का उन्यासी से, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा जी ओ एफ। अब हमें पेपर में पूछा गया उसने जी ओ एफ का इनवर्स ज्ञात कीजिए, तो इनवर्स कहाँ से कहाँ पर डिफाइन था, सी से ए की तरफ।
तो जो हमारे अवयव हैं ये अपना स्थान चेंज कर लेंगे, यानी इनके ऑर्डर चेंज हो जाएंगे। जैसे वन सेवन पहले दिया है तो ये सेवन वन हो जाएगा, ऐसे टू थ्री दिया है तो थ्री ट्वेंटी थ्री कॉमा टू हो जाएगा, ऐसे ही तीन कॉमा सैंतालीस है तो सैंतालीस कॉमा तीन हो जाएगा, और लास्ट वाला उन्यासी कॉमा चार हो जाएगा। तो ये हो गया हमारे जी ओ एफ का इनवर्स। अब हमने जब संयुक्त फलन पढ़ा था तो वहाँ पर हमने ये थ्योरम भी पढ़ी थी कि जी ओ एफ का जो होल इनवर्स है वो किस तरीके से ओपन होता है, वो होता है एफ इनवर्स ओ जी इनवर्स। तो ये दोनों मान क्या होंगे, समान ही होंगे, ठीक है। और यही दोनों चीज़ हमें पेपर में इस प्रश्न में पूछी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फाइव, यदि f such that R tends to R और एफ एक्स बराबर दिया है ए एक्स प्लस बी, जहाँ पर a not equal to zero है, इस प्रकार परिभाषित हो तो सिद्ध कीजिए कि जो हमारा फंक्शन एफ है वो एक एक ही आच्छादक फलन है और एफ इनवर्स का सूत्र भी ज्ञात कीजिए। यानी कि हमें फलन को एक एक ही और आच्छादक बताना है। तो मैंने कहा था कि हम कि जब फलन की हम बात करते हैं कि वो एक एक ही फलन होगा तो उसके लिए क्या होना चाहिए। सबसे पहली कंडीशन थी कि जो हमारा समुच्चय ए है उसके प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक अद्वितीय प्रतिबिंब होना चाहिए, तब तो वो क्या होता है, एक एक ही होता है। और आच्छादक की बात करें तो समुच्चय बी के प्रत्येक अवयव का समुच्चय ए में भी यूनिक प्रतिबिंब होना चाहिए, तब वो आच्छादक होगा। और दोनों एक साथ की बात कर रहे हैं, एक एक ही आच्छादक की, तो ये दोनों कंडीशन अगर एक साथ फॉलो हो तो हम उसे कहेंगे एक एक ही आच्छादक, ठीक है। तो हम जब सिद्ध करते हैं तो हम लिख के चलते हैं कि अगर इनकी इमेज बराबर है, एक एक के लिए कंडीशन बता रहा हूँ कि अगर इनकी इमेज बराबर है तो इनकी जो अवयव है वो भी बराबर होनी चाहिए, तब एक एक ही होता है। तो हमने मान लिया कि f such that R tends to R और एफ एक्स बराबर हमें दिया है ए एक्स प्लस बी, जहाँ पर a not equal to zero, और एक एक की बात कर रहे हैं तो for all x one comma x two belongs to real numbers R के लिए जो हमारे एक्स वन एक्स टू अवयव है इनकी अगर इमेज बराबर है तो इमेज किसके बराबर है, F function of x one और फंक्शन ऑफ एक्स टू, तो ये हो जाएंगे ए एक्स वन प्लस बी बराबर ए एक्स टू प्लस बी। दोनों तरफ से हमारे बी कट जाएंगे तो ये बचेंगे हमारे ए एक्स वन बराबर ए एक्स टू, दोनों तरफ से ए हट जाएंगे तो एक्स वन बराबर एक्स टू। यानी कि जब हम इमेज बरा-, बराबर लेके चले थे तो इनके जो अवयव है एक्स वन एक्स टू वो भी बराबर आ गए, यानी कि जो हमारा फलन है वो एक एक ही हो गया। अब हम आच्छादक की बात करेंगे तो आच्छादक के लिए for all y belongs to R के लिए एक्स बिलोंग्स टू आर इस प्रकार डिफाइन है कि फंक्शन ऑफ एक्स बराबर वाई और एफ एक्स का मान कितना है ए एक्स प्लस बी, तो ये किसके बराबर हो जाएगा वाई के। यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो ए एक्स बराबर वाई माइनस बी, यानी कि एक्स बराबर y minus b upon a, और ये भी वैल्यू किसमें बिलोंग करेगी, रियल्स नंबर में, यानी कि जो एफ का परसर है, किसका, एफ का परसर, वो किसके बराबर हो जाएगा, एफ के सहप्रांत के बराबर हो जाएगा। मैंने बताया था ना कि जब हम आच्छादक की बात करते हैं तो उनकी जो परसर है वो अगर सहप्रांत के बराबर हो जाए तो हम उसे आच्छादक फलन कहते हैं। तो इस तरीके से ये हमारा फलन कैसे हो जाएगा, आच्छादक। और जब एक एक ही प्रूफ हो गया, आच्छादक भी प्रूफ हो गया, तो दोनों एक साथ ये कंडीशन फॉलो हो रही है, तो हम कह सकते हैं कि हमारा फलन कैसा है, एक एक ही और आच्छादक है। अब उसमें हमें पूछा गया है कि इसका इनवर्स फलन भी ज्ञात कीजिए। तो जैसा कि हमने अभी माना था कि फंक्शन ऑफ एक्स बराबर वाई है, तो यहाँ से हम फंक्शन को इधर पहुँचाएंगे तो इनवर्स में चेंज हो जाएगा, यानी एफ इनवर्स वाई बराबर एक्स। और चूंकि ए एक्स प्लस बी ये फंक्शन ऑफ एक्स की वैल्यू है तो ये वाई के बराबर हो जाएगी। यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालें तो y minus b upon a. अब चूंकि एफ इनवर्स वाई एक्स के बराबर है, इसलिए जो एक्स की वैल्यू है वो किसके बराबर हो जाएगी, एफ इनवर्स वाई के, यानी वाई माइनस बी बट्टे ए। ये तो हो गया एफ इनवर्स वाई। इसी तरीके से अगर हम एफ इनवर्स एक्स की बात करेंगे तो वाई की जगह एक्स आ जाएगा, यानी x minus b upon a. तो ये थे आपके प्रश्न जो इस तरीके से पेपर में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स, यदि f such that R tends to R और एफ एक्स बराबर दिया हमें कॉस एक्स प्लस दो हो तो क्या एफ इनवर्स इसमें विद्यमान होगा? यानी कि हमें इसमें बताना है कि इसमें एफ इनवर्स का अस्तित्व है या नहीं है। तो हम पहले चेक करेंगे, क्योंकि मैंने बताया है कि एफ इनवर्स हम तभी डिफाइन कर सकते हैं जब हमारा फलन कैसा होना चाहिए, वन वन और ऑन टू, यानी कि एक एक ही और आच्छादक होना चाहिए, तभी हम फलन क्या डिफाइन कर सकते हैं, एफ इनवर्स इसका डिफाइन कर सकते हैं। तो इसके लिए पहले हम वन वन की कंडीशन ही चेक कर लेते हैं, यानी कि जो समुच्चय ए है इसके प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी के प्रत्येक अवयव से एक यूनिक संबंध होना चाहिए, अद्वितीय संबंध होना चाहिए, तब तो वो एक एक ही होगा। तो हमने अलग अलग वैल्यू रखी, तो हमने लिख लिया f such that R tends to R और एफ एक्स बराबर कॉस एक्स प्लस दो। तो सबसे पहले हमने चेक किया कि माना कि एक्स बराबर माइनस दो के लिए इसकी वैल्यू क्या आएगी, यानी इसकी इमेज क्या आएगी। अगर x बराबर माइनस दो है तो इसकी इमेज क्या आएगी, तो फंक्शन ऑफ माइनस टू बराबर कॉस माइनस दो प्लस दो यानी जीरो हो गए, और कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होती है, एक। अब हमने चेक किया कॉस टू पाई माइनस दो के लिए, कॉस टू पाई माइनस टू के लिए, तो हमने फंक्शन में रख दी value function of two pi minus two, तो ये कितने हो जाएंगे कॉस दो पाई माइनस दो और प्लस दो पहले से ही है प्लस दो, तो माइनस दो से प्लस दो कट जाएंगे यानी कॉस टू पाई। अब चूंकि कॉस विषम पाई जो होता है वो माइनस वन होता है और कॉस सम पाई क्या होता है प्लस वन, तो ये टू पाई है सम पाई है यानी इवन पाई है, तो इसकी वैल्यू भी कितनी हो जाएगी वन। अब हम देख सकते हैं कि हमारी जो फंक्शन ऑफ माइनस टू है उसकी वैल्यू और function of two pi minus two है इसकी वैल्यू दोनों बराबर आ रही हैं। कैसी आ रही हैं, दोनों बराबर आ रही हैं, लेकिन जो इनके अवयव हैं वो अलग अलग हैं। कैसे हैं, अलग अलग हैं कि नहीं? जबकि हमारी जो एक एक ही कंडीशन है उसमें क्या होता है कि अगर इमेज बराबर है, अगर दो फंक्शन की इमेज बराबर है तो उनके जो अवयव हैं वो भी क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, यानी एक्स वन बराबर एक्स टू। लेकिन यहाँ पर इमेज तो बराबर है लेकिन इनकी जो अवयव हैं वो बराबर नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि ये हमारा जो फलन होगा वो एक बहु एक ही फलन होगा, यानी कि बहु एक ही, यानी कि जो पहला समुच्चय होगा इसके दो या दो से अधिक अवयवों का समुच्चय जो रिलेशन है वो समुच्चय बी में किसी एक अवयव से होगा। ठीक है, तो जब ये एक एक ही फलन नहीं रहा तो हम कह सकते हैं कि इसका एफ इनवर्स भी विद्यमान नहीं होगा इसमें। ठीक है, तो इस तरीके से हमें चेक करनी है। क्वेश्चन नंबर सात, एफ इनवर्स ज्ञात कीजिए यदि विद्यमान हो। कब? जब f such that A tends to B हो, जहाँ पर ए बराबर दिया है, पहला क्वेश्चन इसका, ए बराबर जीरो माइनस वन माइनस थ्री और टू, बी बराबर है माइनस नाइन माइनस के थ्री जीरो और सिक्स, और एफ एक्स हमें डिफाइन है इक्वल टू थ्री एक्स। तो हम यहाँ पर इनकी वैल्यू निकालेंगे। तो फंक्शन ऑफ जीरो यानी कि हम ए से बी की तरफ डिफाइन कर रहे हैं, तो हम जब ए के समुच्चय के जो अवयव है उनको रखेंगे और बी के अवयव हमें प्राप्त करने हैं।
तो हमने पहले रख दिया ए की वैल्यू जीरो, तो हम इसमें एक्स बराबर जीरो रखेंगे फंक्शन में, तो कितना हो जाएगा थ्री इंटू जीरो बराबर जीरो, और ये किसमें बिलोंग कर रहा है, बी में। ऐसे ही माइनस वन रखेंगे, फंक्शन ऑफ माइनस वन बराबर थ्री इंटू माइनस वन, तो कितना हो जाएगा माइनस के थ्री, ये भी बी में है। ऐसे ही एफ माइनस थ्री बराबर तीन इंटू माइनस के तीन बराबर माइनस के नौ, ये भी किसमें है, बी समुच्चय में है। और एफ टू बराबर थ्री इंटू टू बराबर सिक्स, ये भी किसमें है, बी समुच्चय में है। तो हम कह सकते हैं कि जब इसके प्रत्येक अवयव का यानी समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक यूनिक संबंध है, तो हम इसका एक एक ही जो फलन की कंडीशन है वो हमारी सिद्ध हो जाएगी। और ऐसे ही बी के प्रत्येक अवयव का भी समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव से संबंध है, तो ये आच्छादक भी हो जाएगा। तो इसका हम इन्वर्स निकाल सकते हैं। तो एफ बराबर हमारा हो गया zero comma zero minus one comma minus three minus three comma minus nine और टू कॉमा सिक्स। तो इसका इन्वर्स फलन क्या हो जाएगा, यानी जो संख्या है वो पलट जाएगी, zero comma zero minus three comma minus one minus nine comma minus three और six comma two. Question number second इसका एफ एक्स ए बराबर दिया हमें वन थ्री फाइव सेवन नाइन और बी समुच्चय दिया है zero one nine twenty five comma forty nine comma eighty one और एफ एक्स डिफाइन है इक्वल टू एक्स स्क्वायर के। तो यहाँ पर हम समुच्चय ए की वैल्यू रखेंगे, तो एफ वन बराबर एफ एक्स क्या है, एक्स का स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर बराबर वन, वन तो बी में है। इसी तरीके से एफ थ्री बराबर तीन का स्क्वायर बराबर नौ, ये भी है। एफ फाइव बराबर फाइव का स्क्वायर यानी ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ये भी बी में है। ऐसे ही सेवन का करें तो सेवन का स्क्वायर बराबर फोर्टी नाइन, ये भी है, और नाइन का करें तो नाइन का स्क्वायर एट्टी वन, ये भी है। लेकिन लेकिन यहाँ पर ये एक एक ही फलन तो है, लेकिन आच्छादक की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जो बी समुच्चय हमें दिया है इसमें जो जीरो अवयव है इसका समुच्चय ए में कोई भी प्रतिबिंब नहीं है। देखो यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है, क्योंकि ए समुच्चय में हमारे पास पाँच अवयव है और बी समुच्चय में हमारे पास छः अवयव हैं। तो जीरो जो है वो बी में तो बिलोंग कर रहा है, लेकिन इसका ए में कोई भी पूर्व प्रतिबिंब विद्यमान नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि एफ हमारा अंतरक्षेपी फलन है, यानी कि इनटू फंक्शन है। तो ये ऑन टू फंक्शन नहीं है, यानी कि आच्छादक फलन नहीं है, तो हम इसका एफ इनवर्स ज्ञात नहीं कर सकते, यानी इसका एफ इनवर्स विद्यमान नहीं होगा।
लास्ट क्वेश्चन इसका, ए बराबर बी बराबर आर और एफ एक्स बराबर है एक्स की घात तीन, तो हमें इसका इनवर्स फलन ज्ञात करना है अगर विद्यमान है तो। तो हम मान लेंगे कि एफ एक्स बराबर वाई, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो क्या होगी, एफ इनवर्स वाई, ठीक है। और एफ एक्स इसके बराबर है एक्स की घात तीन की, तो ये वाई के बराबर हो जाएगा। यहाँ से अगर हम एक्स की वैल्यू निकालें तो एक्स में अभी घात तीन है तो ये वाई पे जाएंगी तो वन बाई थ्री हो जाएगी, ठीक है। और एक्स की वैल्यू किसके बराबर है, एफ इनवर्स वाई के, तो यहाँ से एफ इनवर्स वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वाई की घात एक बटे तीन। इसी तरीके से अगर हम एफ इनवर्स एक्स निकालेंगे तो वो भी कितना हो जाएगा, एक्स की घात एक बटे तीन। तो ये थे आपके सभी प्रश्न प्रश्नावली एक पॉइंट दो के। तो मैं समझता हूँ कि आपको सभी प्रश्न अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे, और अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को Like Kare और ज़्यादा से ज़्यादा Share Kare. जय हिंद दोस्तों।